नमस्कार गाइस, Bullish Bull Master में आपका स्वागत है। बात करेंगे कि कल मार्केट में Gap Up हो रहा है, गैप डाउन हो रहा है। सो जैसा कि हिंडनबर्ग का जो आप कैश सुन रहे थे कल, जो मार्केट के अंदर, यूट्यूब के अंदर एवरी यूट्यूबर आपको बता रहा था कि कल बड़ा ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन अगर मेरा वीडियो देखेंगे कल का आप, तो मैंने यही बताया कि कई ऐसे हिंडनबर्ग आए कई गए, इंडियन stock market को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और आज आपने देखा कि हल्का सा रिजेक्शन और साइडवेज गैप डाउन हो जाए कोई बड़ी बात नहीं है, ये तो एवरी सैटरडे संडे जब हॉलीडे होती है तो होता है। तो ready for sideways open market, sideways एक डाउन साइड मार्केट ओपन होता है। फ्राइडे को भी एडवांस वीडियो बना के आपको बताया था, फिर live आया था और live में ये लेवल्स भेजे थे। जैसा कि आपको बताया उसी लेवल्स पे मार्केट एक ओपन होता है। nifty Bank Nifty सबके लेवल्स भेजे, उसके बाद में Bank Nifty अपसाइड के लेवल्स भेजे जो परफेक्टली वर्क हुए। Bank Nifty के परफेक्ट वर्क हुए, nifty के भी परफेक्ट वर्क हुए। यहाँ पे देखो Bank Nifty पचास पाँच सौ तीस के बाद अगर मार्केट अप जाएगा तो ही हम प्लान करेंगे अपसाइड का, जो कि मॉर्निंग में दस बजे के बाद वर्क होता है। nifty का लिखा था कि भैया चौबीस तीन सौ पचपन अगर पार करेगा तो हम जाएंगे चौबीस चार सौ पर, चौबीस चार सौ पार करेगा तो हम और अपसाइड के लिए प्लान करेंगे। तो यहाँ पे मार्केट यहाँ पे भी एक अच्छा खासा आपको अपसाइड का मूवमेंट देता है। मॉर्निंग में आफ्टर टेन ए एम एक बढ़िया रिवर्सल मिलता है, उसके बाद मार्केट पूरा एक साइडवेज हो जाता है और सबको ट्रैप करता है। बैंकेक्स ने भी, mid cap nifty ने, सबने एक अच्छा रिवर्सल दिया और अच्छा एक ट्रेड प्लान दिया। तो nifty में भी हमने ट्रेड लिया और उसके बाद हमने बैंकेक्स में भी ट्रेड बनाया था, जो आप देख सकते हैं फाइव सेवन यहाँ पे वन फिफ्टी का सीधा या थ्री हंड्रेड प्लस चला गया। This is for educational support, याद रखिएगा कॉल पुट के लिए मुझे फॉलो मत करना, ये पूरा लर्निंग सपोर्ट ये लिखा हुआ है, एजुकेशनल पेपर ट्रेड, इस, इसका मतलब आप समझ गए होंगे। ओके गाइस, यहाँ पे और लेवल भेजे कि अगर यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा तो हम अपसाइड प्लान करेंगे, और यहाँ से ऊपर जाता है और अपने को एक अपसाइड में nifty और Bank Nifty ये भी दोनों मूवमेंट देते हैं कि इतनी अपडेट आपको मुझे नहीं लगता कोई शेयर करता होगा। यहाँ पे देखिए गाइस, अगर आपको मेरा नाम से कोई पूछता है या फिर कोई कॉल आता है या मैसेज आता है तो याद रखिएगा वो सारे फेक नंबर हैं, दिस इज ओरिजिनल नंबर. इसके अलावा कोई भी मैसेज वगैरह आता है, कोई भी मेरे नाम से पैसा मांगता है तो प्लीज़ मत देना, अगर देते हो तो आप लोगों की जिम्मेदारी इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, मेरा कोई पेड ग्रुप वगैरह नहीं है। ओके गाइस, तो उसके बाद आपको डेढ़ बजे फिर से अगेन लेवल्स भेजे। यहाँ पे बताया भी था कि भी रिवर्सल है, टू हंड्रेड ई एम ए का टारगेट है और मार्केट अभी अभी जस्ट मार्केट एक टारगेट दिया और जीरो टू हीरो भी प्लान किया था, चार पांच पॉइंट वो भी मिले और लास्ट के जीरो टू हीरो अभी एक्टिव नहीं हुआ। This is for educational support, याद रखिए एडवांस वीडियो है। और अगर मार्केट ध्यान रखिए गाइस, अगर मार्केट यहाँ पे जैसे कि कुछ भी चेंजेस करता है, कुछ भी चेंजेस करता है तो आपको टेलीग्राम पे ही मैसेज मिलेगा। तो बात करते हैं सबसे पहले nifty के लेवल्स की। nifty के लेवल्स के साथ साथ हमारा एक nifty दो ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है आज की तारीख के अंदर। और इसके अंदर गाइस जैसे कि हमने बात किया था कि मार्केट अगर इसके डाउन ओपन होगा तो हम डाउन साइड जाएंगे, जो कि अपना एक टू का टारगेट रहेगा चौबीस दो सौ का, और वो आज आपको मिला है। ओके, और उसके बाद अपना जो रिवर्सल आया था यहाँ से बढ़िया रिवर्सल हुआ और यहाँ से अपना एक अपसाइड ब्रेकआउट स्ट्रेटजी भी फॉलो हुई, रिवर्सल स्ट्रेटजी भी फॉलो हुई और 200 ईएमए तोड़ने के बाद जो अपसाइड का मूवमेंट था ये टारगेट भी आपको मिला। nifty ने अच्छा मूवमेंट दिया, उसके बाद पूरा साइडवेज हो गया, ट्रेंड को टच करने अभी जस्ट आ गया। ओके गाइस, और दूसरी बात याद रखिए, टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से ही ज्वाइन करना, अदरवाइज आप सर्चिंग करके ज्वाइन करोगे तो ट्रैप हो जाओगे। बहुत काफी फेक लोग भी मेरा नाम से टेलीग्राम ज्वाइन कर। अगेन गाइस मार्केट देखो हमेशा जब भी ट्रेंड लाइन पे ओपन होता है मार्केट कुछ प्लान करता है, हमेशा देखो इस तरह से ही प्लानिंग करता है, इस तरह से ही मार्केट Gap Up ओपनिंग की प्लानिंग करता है। तो मेरे हिसाब से अगेन बीटीएसटी को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जैसा कि अभी मार्केट में न्यूज़ चल रही है, न्यूज़ चल रही है जैसे हिंडनबर्ग ने बोला कि हम कुछ बड़ा कर देंगे, मान इंडिया के अंदर कुछ बड़ा होने वाला है, ये होने वाला, तो बीटीएसटी को थोड़ा न्यूज़ बेस पे थोड़ा इग्नोर रखो, live मार्केट में करो ना। गिरा मार्केट, रिवर्सल आया, कंटिन्यू अपन बुलिश थे, मजा आ गया। ओके, तो live मार्केट में करो, बीटीएसटी को मेरे हिसाब से अवॉइड करना चाहिए। बाकी आपकी इच्छा है। 200 ईएमए से अगेन डाउन आ गया है तो अगेन वापस बेरिश आ गया है और ट्रेंड लाइन पे है तो ट्रेंड लाइन तोड़ता तो मैं हो सकता है मैं डाउन साइड का भी प्लान कर सकता, लेकिन अभी फिलहाल मैं नहीं कर सकता। टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखना, अगर लास्ट में कुछ भी मूवमेंट आएगा तो वहीं पर ही आपको अपडेट दी जाएगी। तो इन्हीं लेवल्स पे वापस अपन ट्रेड करेंगे, कल यही वापस लेवल्स आपके एक्टिव रहेंगे। nifty के बात करते हैं nifty के ओआई की और ग्लोबल मार्केट की, तो nifty का ओआई जो मुझे दिखा रहा है वो यहाँ पे गाइस पीसीआर यहाँ पे 0.80 पे है और यहाँ पे भी 0.74 है और एक पावरफुल जो रेजिस्टेंस मुझे दिखा रहा है वो तेईस हज़ार सॉरी चौबीस हज़ार तीन सौ और चौबीस हज़ार चार सौ के बीच में है। तो यहाँ पे ये एक पावरफुल रेंज है, उसके बाद चौबीस पाँच सौ भी है जो कि आज भी नहीं तोड़ पाया था और इंडिया विक्स प्लस 0.5 पे चल रहा है, ठीक है ना। तो अपना इतना कहेंगे डाटा वेरी बुलिश नहीं कह सकते अपन। Bank nifty का भी देख लेते हैं साथ में, ओआई पावरफुल जो सपोर्ट पचास पाँच सौ का है, इक्यावन हज़ार का पावरफुल रेजिस्टेंस है और सपोर्ट अगला सपोर्ट जो है पचास हज़ार के आसपास है। और Bank nifty यहाँ से हल्का सा थोड़ा सा बुलिश बन चुका है। और कल है Finnifty की एक्सपायरी, देखते हैं Finnifty में क्या जीरो टू हीरो क्या फायर होगा। तेईस हज़ार एक सौ पावरफुल रेजिस्टेंस, तेईस हज़ार का सपोर्ट है और साथ में तेईस हज़ार दो सौ का भी सपोर्ट रेजिस्टेंस बन रहा है। ओके गाइस, तो बात करते हैं आवरली टाइम फ्रेम पे। आवरली टाइम फ्रेम पे अगर मैं बात करूं तो मार्केट एक फुल्ली यहाँ पे फुल्ली यहाँ पे गाइस साइडवेज हो गया। लास्ट के चार घंटे से मार्केट एक पूरा साइडवेज रेंज में चल रहा है। बात करता हूं गाइस Bank nifty की। Bank nifty भी धीरे धीरे अपनी रेंज पे बाहर निकलने की कोशिश किया है, लेकिन फाइनली अगर आप एक चीज़ देखेंगे तो इस रेंज को अभी भी ये ढंग से ब्रेक नहीं कर पा रहा। किया गया लेकिन वापस यहीं पे अंदर आके क्लोजिंग कर रहा है, तो यहीं पे इसकी ट्रेंड लाइन है। तो अभी मेरे हिसाब से Bank nifty को भी इग्नोर करना चाहिए। कल है भैया Finnifty की एक्सपायरी, तो उसको फॉलो करते हुए इसके अंदर भी इन्हीं लेवल्स पे ट्रेड करेंगे। अगर मार्केट यहाँ पे जाएगा, रिवर्सल होगा, तो वही सारा सेटल जो आज मार्केट ने व्यू दिया है वही सेम कल की तरफ ही व्यू रहने वाला है। गिरेगा तो डाउन जाएंगे और ट्रेंड लाइन तोड़ेगा तो हम अप साइड जाएंगे, और ट्रेंड लाइन ब्रेक करेगा तो अपना डाउन साइड प्लान होगा। बट रीटेस्ट होना बहुत ज़रूरी है, बड़े टाइम फ्रेम पे हमें रीटेस्ट चाहिए, छोटे टाइम फ्रेम पे रीटेस्ट फेल हो सकता है। ओके गाइस, अप साइड के लिए भी ये आपका लेवल्स दिख रहा है और डाउन साइड के लिए ट्रेंड लाइन टूटेगी तो मजा आ जाएगा।
बात करते हैं गाइस Finnifty की, तो Finnifty यहाँ पे ऑलरेडी 200 ईएमए पे आ चुका है और 200 ईएमए को एक एक जेन्युइनली तरीके से तोड़ नहीं पा रहा है। और अगर ये कल ट्रेंड लाइन ब्रेक कर देता है गाइस तो एक अच्छा खासा आपको एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है कल, क्योंकि इसकी एक्सपायरी है। और अगर एक्सपायरी में आज के लो पे आ गया तो 22,900 के आसपास आपको आते हुए दिखाई दे सकता है। और वापस अपसाइड का टारगेट पहला यही रहेगा 23,136 का, और अगर 23,136 तोड़ेगा तो हम सीधा जाएंगे 23,300 के आसपास। तो अच्छा मूवमेंट मिलने वाला है अपसाइड और डाउन साइड। ट्रेंड लाइन टूटेगा तो डाउन साइड, और यहाँ पे 200 ईएमए टूटेगा तो अपना एक अपसाइड के लिए अच्छा मूवमेंट बन जाएगा। mid cap nifty की अगर मैं बात करता हूँ तो mid cap nifty ने अच्छा फॉल दिया, फॉल के बाद वापस अच्छा रिवर्सल हुआ और वापस अभी बुलिश है mid cap Nifty. Okay guys, कल का भी हाई तोड़ दिया और आज का भी हाई तोड़ दिया, ठीक है ना। डाटा बुलिश है हल्का सा, और न्यूज़ के बेस पे अभी बीटीएसटी को फुल्ली अवॉइड करेंगे। रीज़न उसका यही है कि nifty यहाँ पे एक साइडवेज वापस देखो 16 पॉइंट नेगेटिव है, Bank Nifty 102 पॉइंट प्लस में है। और, और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि गाइस बैंकिंग सेक्टर ढंग से कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो अभी बीटीएसटी को थोड़ा अवॉइड कर देंगे तो बेटर रहेगा। उसके बाद गाइस एक बार ग्लोबल मार्केट को देख लेते हैं, तो ग्लोबल मार्केट भी थोड़ा साइडवेज है, यहाँ पे प्लस माइनस प्लस माइनस है। देखो यूरोपियन मार्केट देखो प्लस माइनस प्लस माइनस, और यहाँ पे ग्लोबल मार्केट में पूरा ऐसा ही है। तो मेरे हिसाब से बीटीएसटी को थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, और वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर कर देना। Okay guys, thank you.